इस वक्त देश की राजनीति में दो चीज सबसे ज्यादा सुर्खियों में है। एक तो ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा। कांग्रेस ने ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण ठुकरा दिया है, जिसके बाद बीजेपी लगातार हमलावर है और कांग्रेस को धर्म विरोधी बता रही है। वहीं कांग्रेस की न्याय यात्रा पर भी बीजेपी ने सवाल खड़े किए हैं। इन सब के बीच न्याय यात्रा के शुभारंभ कार्यक्रम से लौटे PCC चीफ दीपक बैज ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा देश के गरीब युवा माता बहनों को न्याय दिलाने की यात्रा है। इसे अपार जन समर्थन मिल रहा है। हमारे नेता राहुल गांधी पहुंचेंगे और उन सबकी भावनाओं को सुनेंगे और उनसे चर्चा करेंगे।
देखिए, न्याय यात्रा का प्रभाव देश के उन गरीब, उन युवा, उन माता बहनें, उन पीड़ित, शोषित, उन लोगों की महंगाई, बेरोजगारी, इन सब मुद्दों को न्याय दिलाने के लिए न्याय यात्रा है, ताकि सबके बीच में हमारे नेता माननीय राहुल गांधी जी पहुंचे और उन सब की भावनाएं, उनकी बातें सुने, ताकि आने वाले लोकसभा में इस तरह का एक नया एजेंडा बनाकर हम लोग चुनाव में जा सके और देश में एक नया संदेश दे। ये न्याय यात्रा ऐतिहासिक जन समर्थन मिल रहा है।
वहीं लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस भी संगठन में बड़ा बदलाव कर सकती है, ऐसी खबरें जोरों पर चल रही है। इस सवाल पर PCC चीफ ने क्या कुछ कहा, सुनिए।
देखिए, अभी तो तमाम नेताओं से चर्चा कर रहे हैं और उसमें बदलाव करना है नहीं करना है वो जल्दी हम लोग
ये आप लोग यात्रा का जो रूट मैप तैयार करेंगे उसमें आप लोग भ्रमण भी करने वाले हैं प्रदेश भर का, तो क्या उसमें धार्मिक स्थानों का भी शामिल किया जाएगा?
हाँ हाँ एक बार एक बार हम लोग तमाम बड़े नेताओं के साथ, प्रदेश के बड़े नेताओं के साथ बैठेंगे, उसके बाद चर्चा करेंगे। जहाँ सात जिले की जरूरत है उसमें कौन सा रहेगा और किस किस को हमको वहाँ जोड़ना चाहिए, आपस में तय करने का।
वहीं दीपक बैज ने ram mandir को लेकर भी बीजेपी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा का आदि गुरु शंकराचार्य भी विरोध कर रहे हैं, तो क्या वो भी धर्म विरोधी हो गए? उनका कहना है कि ram mandir का निर्माण अधूरा है, पूर्ण मंदिर निर्माण में अभी समय बचा है, फिर इतनी जल्दबाजी क्यों की जा रही है? सिर्फ लोकसभा चुनाव में मंदिर का फायदा लेने के लिए इतनी जल्दबाजी बीजेपी कर रही है।
तो फिर क्या वो धर्मगुरु जो चार लोग विरोध कर रहे हैं वो भी विरोधी है क्या? सबसे पहले तो धर्म विरोधी, ये धर्मगुरु ही विरोध कर रहे हैं। मतलब ये पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी का इवेंट है, ये धार्मिक इवेंट नहीं है। ये सामने लोकसभा चुनाव को देखते हुए कि मंदिर के नाम से चुनाव लड़ लें। आज धर्मगुरु कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे। चार चार बड़े धर्मगुरु और कई, हाँ, शंकराचार्य, वो कह रहे हैं कि मंदिर अभी तक पूरा हुआ भी नहीं है, पूरी तरह से बना भी नहीं है, कंप्लीट भी नहीं हुआ है, और सामने रामनवमी है, उसमें ओपनिंग करना चाहिए, उसमें उद्घाटन करना चाहिए, प्राण प्रतिष्ठा करना चाहिए। लेकिन इतनी जल्दबाजी क्यों? क्योंकि लोकसभा चुनाव है और लोकसभा चुनाव में इसको राजनीतिक रूप से इसको इनको वोट लेना है, इसलिए तो पूरे शंकराचार्य विरोध कर रहे हैं, वो भी धर्म विरोधी है क्या?
ram mandir का फायदा बीजेपी को चुनाव में कितना मिलता है ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन कांग्रेस में बदलाव की सुगबुगाहट अब तेज हो रही है। रायपुर से महेंद्र नामदेव की रिपोर्ट, छत्तीसगढ़ Tak.